नमो अरहंतानम नमो सिद्धानम नमो आयरियानम नमो अज्जायानम नमो लोई सवसाहूनम मंगल मैं मंगल करन वीतराग विज्ञान नमो ताही जाते वै अरहंता दिमान करि मंगल कर हो महा ग्रन्थ करन के काज जाते मिले समाज सब पावे निज्पदरा शिव उपाई करते प्रथम कारण मंगल रूप विगन विनाशक सुक करन नमो सिद्ध शिव भूप मोक्ष मार प्रकाशक का नव अदिकार चल रहा है जहां पर हमारा प्रकरन जो चल रहा है कि आत्मा का हित ही मोक्ष है और वह मोक्ष सर्व करमों के अभाव की अवस्ता का नाम है कल प्रकरन चल रहा था कि घाती करम में मुहीनी करम मुख्य रूप से जीव को आकुलता व्याकुलता कराता है और उसी मोहुनी करम जो शेश अगाती करम हैं उनके अंदर भी वही अपने उदे से शरीर आदिक या शरीर से सैयोगी पदार्थों के अंदर रागादी गुत्पन कराके इस जीव को दुखी करते रहते हैं इसलिए सर्व करमों का नाश होना ही आत्मा का हित है और सर्व करम का नाश होने का नाम ही मोक्ष है ऐसा इस जीव को ड्रड शर्दान ड्रड निश्य करना चाहिए प्रस्ट करमांग 307 में अब इसके आगे का जो प्रक्रण है कि जो टोडल मल जी के सामने उनकी सवाब में कोई जीव बैठे है या कई बार इस जीव को ऐसा चिंतन भी आता है क्या सुख मोक्ष के अंदर ही है क्या क्या सुख इस संसार अभाव का नाम ही है क्या क्या इस संसार के अंदर सुख नहीं है क्या कई जीवों को इस संसार के अंदर सुख नजर आता रहता है तो उसी का एक प्रशन यहां पे उठाते हैं प्रस्ट करमांग 307 में पैराग्राफ नंबर एक दो तीसरे नंबर का यहां कोई कहे संसार दशा में पुन्य करम का उदय होने पर भी जीव सुखी होता है किया है प्रशन कार का प्रशन के संसार दशा में पुन्य करम का उदय होने पर भी जीव सुखी होता है इसलिए मोक्ष को ही सुख का कारण क्यों माना जाता है मोक्ष को हितका कारण क्यों माना जाता है कि हम इस संसार के अंदर कई ऐसे प्राणी देखते हैं जिनके पूर पुन्य के उदय से बाईय संयोग या अनुकूल वातावरण पाया जाता है तो वह जी अमारे को कैसे दिखते हैं वह निराकुल दिखते हैं उनको किसी प्रकार की कोई भी परेशानी या व्याकुलता नजर नहीं आती क्यों? क्योंकि पूर पुन्य का उदय इतना अच्छा है कि उनके सारा जो परिकर है उनके शरीर के संबन में संयोगी है वह सारे संयोगी पदार्थ भी उनके अनुकूल है और जो शरीर है उसका जो नाम करम है वह नाम करम भी कैसा शुब नाम करम के उदय से उनका शरीर भी स्वस्त है शरीर में भी रोगा दिक नहीं मिल रहा तो उन्हें ऐसे जीव हमारे को संसार में सुखी नजर आते हैं तो आप ऐसा क्यों कहते हो कि संसार में तो दुखी ही है और सुख है सो मोक्ष में ही है कुछ आप ऐसा कह दो कि संसार में जिसके पास अच्छा पुन्य है पूर में जिसने बहुत पुन्य बांदा हुआ है वो जीव तो संसार में सुखी है अब जिसके पुन्य नहीं है जिसके अच्छा शुब करम नहीं बांदा हुआ है उस जीव के लिए आप बोलो कि वह या तेरे को सुखी होना है तो यह संसार से छूट करके मोक्ष में चला जा कि बोले जिसके वही कमाने के लिए कौन प्रत्न करता है कि जिसके बाईये के अंदर कुछ रुपय पैसे की कुछ आजीविका का सादन नहीं होता है वही जीव तो कमाने का प्रत्न करता है वही तो देश विदेश में जाता है नहीं नहीं नोकरी करता है क्यों क्योंकि उसको आजीविका चाहिए अब जिसके पास आजीविका का संपोर्ण सादन है अर्था जिसके पास धन आदिक संपोर्ण है तो वह धनक्या प्रयास क्यों करेगा तो ऐसा सिश्य का प्रेशन है टोड़नमल जी का प्रेशन क्या प्रेशन उपस्तित हुआ कि बोले जिसके पास बहाई ये सारी अनुकुलता दिखरी है जो जी निराकुल है तो बोले उस जीव को आप ऐसा क्यों कहते हो कि संसार में दु अनुकुलता है दिखरी है जिनके पास अनुकुल सामगरी नहीं है उन जीव को तो बोलो कि बहिया देख तु मेहनत बहुत कर ले लगी तेरे पाप करम का हुदा इतना तीवर है कि तेरी सारी की सारी मेहनत निश्वल में जाएगी इसलिए तु संसार के लिए कुछ भी प् पुर्शार्थ करना है तो मौक्ष का पुर्शार्थ कर तो सुखी हो जाएगा तो यदि आप ऐसा बोलो तो हमारे को आपकी बात समझ में आ जाती है कि मौक्ष में भी सुख है लेकिन आप ऐसा मत बोलो कि संसार में सुख नहीं है क्योंकि जीव को दिखता तो ही कि जिसके पास जैसे जो राजा आदिक है या चक्रवर्ती आदि है या जिसके पास बहुत अच्छी भोगे सामगरी है वैसा हमारे को संसार में आपको लित को ना दिखते हैं हमारे को तो कैसा दिखते हैं कि राजा के पास कोई काम नहीं करना दिन वर आराम से राजमेल में रहो औरर द ये मनाना वो खाना मस्ती करना घूमना फिरना तो राजा दुखी का है थोड़ा बहुत उसको परेशानी हो और सेखड़ों नोकर उसकी हाजर में जिया जूरी में लगे हुए तो ऐसे जीव तो संसार में सुखी नजर आते है तो उन जीवों को तो आप कम से कम कह दो कि पुन्य के उद्य के जिनका बहुत अच्छा पुन्य का उद्य है ऐसे जीव भी संसार में सुखी है तो हमारे को ये बात प्रत्यक्ष दिखती है अगर आप ऐसा बोल दो तो हमारे को भी आपकी मौक्ष का हित वाली बात भी समझ में आ जाएगी लेकिन आप तो कैसे बोल रहे हो ये वले संसार में तो किंचित भी सुख नहीं है तो हमें ये बात अटपटीसी नजर आ रही है क्योंकि प्रत्यक्ष जो दिखता है जीव वही तो मानेगा तो वहाँ पे टोड़ल वल्जी प्रत्यक्ष ही हित है ऐसा किसलिए कहते है तो क्या समझादान करते है इसका कि संसार दशा में सुख तो सरवता है ही नहीं दुख ही है परंतु किसी के कभी बहुत दुख होता है किसी के कभी थोड़ा दुख होता है सो पूर में बहुत धुक था वैं अन्य जीओं के बहुत धुक पाया जाता है उस अपेक्षा से थोड़े धुख वाले को सुखी कहते हैं तथा उसी अभी प्राय से थोड़े धुक वाला अपने को सुखी मानता है पर मार्थ से सुख है नहीं तथा यदि थोड़ा भी दुख सदा काल रहता हो तो उसे भी हित रूप ठेराए सो वह भी नहीं है थोड़े काल ही पुन्य का उदे रहता है और वहाँ थोड़ा दुख होता है पश्चाद बहुत दुख हो जाता है इसलिए संसार अवस्ता हित रूप नहीं है यहाँ पे जो एक वर्ड आया है तता यदा यदि थोड़ा भी दुख सदा काल रहता हो तो उसे भी हित रूप ठेराए यहाँ पे दुख वर्ड आना चाहिए या सुक चलो पहले उपर का समस्त है कि संसार दशा में सुक तो सर्वता है नहीं दुख ही है कि कैसा है संसार दशा के अंदर कि सर्वता सुक नहीं है संसार दशा में सुक तो सर्वता है ही नहीं दुख ही है क्यों जो इस जीव को क्या नजर आ रहा था कि यह पुन्य के उद्य से जो बाई अनुकूलता नजर आ रही थी तो बोले वो अनुकूलता भी कैसी है कि बोले वै अनुकूलता सर्वता नहीं है यदि संसार के अंदर हम पुन्य के भूग को सुक का कारण माल लेंगे तो बोले वो पुन्य का भूग भी कैसा है कि बोले वै सर्वता रहने वाला नहीं है और जो सर्वता रहने वाला नहीं है तो इसका मतलब कि वहाँ पर सुक है ही नहीं क्यों क्यों क्योंकि सुक का परिवाश्य क्या बताई गई कि बोले जो सदेव हमारे को निराकुल अवस्ता प्रगट करवाए वै अवस्ता ही सुक है ऐसी अवस्ता में सुख कहा जो अभी तो हमारे को सुख जैसा दिखा रहा है और थोड़े समय बाद वही चीज़ हमारे को दुख नजर आने लग जाता है तो जो पुन्य के उदैसे हमारे को संसार में सुख नजर आ रहा है अब उसके बारे में विचार करे क्या वै भी वास्ता में सुक है क्या दिखने में तो क्या नजर आ रहा था वह पुन्य की सामगरी कि पुन्य की सामगरी इस जीव को आकुलता नहीं करवाती है इस जीव को आकुलता कौन करवाता है तो हमारे को नजर आता है कि पाप का उदय, असाता करम का उदय, जीव को दुखी कराता है और जिसके पुन्य का उदय है, जिसके साता वेदनी करम का उदय है, जिसके शुप करम का उदय है उस जीव को हम क्या मानते हैं इस जीव के तो बहुत ही अनुकूलताएं है यह जीव तो सुखी है इसकी तो पांचों उंगलियां घीमे जिसके इतना पुन्य का उदे है कि उसको मन में कुछ विकल्प आया और वह वस्तु भी आ जाया उसके सामने इतना पुन्य शाली कोई बैवाब शाली ऐसा चकर वरती भी हो तो भी हाँ पे टोडल वल जी कहते है कि वो ले वैद दिखने में दिख रहा है लेकिन वास्ता में वैद सुख नहीं है कि सपेक्षा से परंतु किसी के कभी बहुत दुख होता है किसी के कभी थोड़ा दुख होता है सो पूर में बहुत दुख था अब वरतमान में वैद दुख कम हुआ तो वैद बहुत की अपेक्षा से जब कम होता है तो यह जीव कम को क्या मानने लग जाता है कि मैं सुखी हो गया जैसे किसी जीव को खाने के लिए दाना नहीं मिलता एक मैने तक वैद परेशान हो रहा है खाने के लिए भीक मांग रहा है कुछ भी नहीं मिल रहा है और उस जीव को किसी वेक्ती ने दया करके आदी रोठी दे दी तो वै जीव क्या मानेगा चलो आज तो मैं सुखी हो गया तो क्या आदी रोठी उसको क्या सुखी कर देगी लेकिन वो मानता क्या है यह नहीं आज मैं सुखी हो गया क्यों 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 मेरे को इतने दिन बीट गए मेरे को खाने के लिए एक दाना नहीं मिल रहा था और आज मुझे आदी रोठी मिल गई तो मैं सुखी हो गया तो बुले वे अपना सुखा परिमा आप कहां से करता है यह जहां मेरे बहुत दुखता बहुत आकुलता थी जैसे उस आकुलता में थोड़ी कमी आती है तो वह उस कमी को क्या मानता है कि मैं सुखी हो गया तो यह पुन्य पाप का भी खेल कैसा है है तो दोनों वेदनी करम के वेद लिए खेल कैसा है यह पाप का जो उदय है तो वो उदय तो क्या दिखाता है जीव को प्रत्यक्ष आकुल्टा दिखाता है वो प्रत्यक्ष दिखा रहा है लेकि पुन्य का उदे क्या है कि यह आकुलता प्रत्यक्ष तो नहीं दिखाता लेकिन यह इसका जो रिजल्ट आएगा बाद में वो परोक्ष रूप से आकुलता ही आने वाला है कैसे यह जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को मीठे खाने का बहुत शौक है अब यदि पाप का उदे होगा तो उसको मिले गए नहीं मीठा खाने को अब पुन्य का उदे बहुत अच्छा है अब पुन्य के उदे से उसको बहुत सारी मीठे सामजरी मिलने लग जाए अब रोज इतना मीठा खाने लग जाए प्रतिस हमें मीठा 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 खाता रहे तो दिख तो क्या रहा उसको सुख कारण लेकिन वह परोग शुरूप से क्या है कि बोले यदि उसका गुलकोस का लेवल अत्यदिक हो जाए तो डॉक्टर क्या कहने लग जाएंगे कि अब इसको डाइवेटीज हो चुकी है तो बोले वह सामगरी मिली तो इसको पुन्य के उदे से न लेकिन वह पुन्य के उदे की सामगरी फिप बाद में इसको पता चलता है यह तो मेरी आकुलका का कारण जैसे राजा को राज्य सामगरी आदी मिलती है तो किस के उदे से मिलती है पुन्य के उदे से किसी वक्ति को दन बैवावादी मिलता है तो यह सब मिलते थे पुन्य के उदे से भाई यह सहीवादी सब पुन्य के उदे से मिलते है लेकिन वे पुन्य की सामगरी है दिखने में हमारे को दिखता तो ऐसा है ये सुखला रही है लेकिन परोक्ष रूप से उस दुख के पीछे आकुल का छुपी हुई है कि जब कर हमारे पास रुप्या पैसा भोग सामगरी नहीं थी तब तो हम आकुली थी धी रहते लेकिन जैसे जब पुन्य का उदे आया तो वे जब भोग सामगरी आने लग गई अब हमारे वो आकुल तक क्या लाता है कि अब वो हमारी नहीं नहीं इच्छाएं चालू कर देता है कि जब तक रुप्या पैसा नहीं था कभी कोई गरीब व्यक्ति हो जिसके दिन में दस रुपए कमाने की भी लाइकात नहीं हो तो क्या वह गरीब व्यक्ति ऐसा सोचता होगा कि मेरे पास मरसर इचकार हो मेरा बहुत बड़ा बंगला हो मैं बहुत वर्ल्ड ट्यूर करूँ क्यों? क्योंकि उसको पता है कि मेरे पास दस रुपए की कमाई नहीं है तो मैं इतनी बड़ा क्या विकल्ब करूँगा? तो वह तो कितना सा विकल्ब करता है कि भाईया मेरे को खाने के लिए रोठी मिलिया है और आराम से सोजाओ बस मेरी जिंदे की इसी में निकल जाए तो बोले अब जब उसका बहुत पुन्य का उद्य आ जाए और उसके लाटरी निकल जाए तो अब उसका विकल्ब क्या करने लग गया? कि अब उसके विकल्ब में आने लग गया कि अब मेरे पास रहने के लिए बहुत अच्छा मकान भी होना चाहिए मेरे पास घूमने के लिए गारी बंगला भी होना चाहिए मेरी समाज में प्रतिष्टा भी होनी चाहिए सारी सावग्रिय होनी चाहिए तो बहुत पुन्य का उद्य आया है अब उस पुन्य के उद्य ने देने को क्या पैदा करवा दिया ये तेरे को इच्छाएंग इती जादा करवा दी हिए अब तु और जादा आखुलित होगे इसलिए यहाँ ठोड़ों माल जी बता रहे है कि हमारे को संसार में ये ब्रह्म है कि संसार में जिसके पास पुन्य का उदय होता है जिनके बाई असामधरी बहुत अच्छी है उस वह जीव तो सुखी होंगे न टोरेलमजी कहते हैं कि बोले वह हमारे को सुखी नजर आ रहे हैं क्यों नजर आ रहे हैं? क्यों कि हमने अपेक्षा से हम अपने आपको उनसे तुल्ला करने लग जाते हैं कि मेरे पास तो कमाई के बहुत बड़े सादन नहीं है और उस व्यक्ति के पास बहुत बड़ी फैक्टरी है मेरे पास रहने लाइक छोटा सा कमरा है और उस व्यक्ति के पास बहुत बड़ा महल है तो वह व्यक्ति तो सुखी होगा और मैं दुखी हूँ तो हम अपनी अपेक्षा से उसको सुखी मानने लग जाते हैं तोडलमल जी कहते हैं यह भाया यदी वैपुन्ने का उद्य इस जीव को सुखी कर देता तो बुले इस संसार में जितने भी तिर्थंकर हुए हैं वैं सारे के सारे तिर्थंकर छत्रिय कुल के अंदर राज्य अवस्ता में पैदा हुए है सबकी सब राजकुमार थे कई राजा भी बन गए तो बुले और कई ऐसे भी भगवान हुए हैं जिनके पास शेखंड का अधिपती थे ऐसे हमारे चकवरती आधिक भी भगवान बने तो बुले बैवों की तरफ से यदि हम सुख मानने लग जाएं तब तो बुले संसार का बड़ा सा बड़ा बैवा उन चकवरती के पास उन तिर्थंकरों की राज्य अवस्ता के अंदर था लेकिन तब भी उनको वे पुन्य की उद्य की सावगरी में सुख क्यों नजर नहीं आ रहा था और अग्यानी को क्यों नजर आता है क्योंकि अग्यानी अपने आपको उस सावगरी के अभाव से दुखी मान रहा है अग्यानी अकुलित क्यों होता है कि सयोगों का अभाव से मेरे को दुख होता है तो वो सुक्की कलपना भी क्या कर रहा है यदि उन सयोगों की प्राप्ति हो जाए तो मैं सुक्की हो जाओंगा और यहाँ पर टोडल वलजी समझाना चाहरे है बैया ना वो सयोग सुक्के कारण है ना सैयोग दुख का कारण वोले उन सैयोगों के प्रती तेरा जो ममत परिणाम है तेरा जो अज्ञानता है वही तेरा दुख का कारण है और जब वो अज्ञानता हटेगी तब तेरे को सुख में जाएगा तो वे अज्ञानता जी को क्या दिखाती है कि बोले जिसके पास पुन्य करम का उदय होता है वे जीव संसार में सुखी होता है क्योंकि दिखाता है ना हमारे को कि हम संसार में अपने आपको सुख कम मानेंगे कि जब मेरे पास रहने लायक एक अच्छा मकान होगा मेरे पास अच्छा व्यापार अच्छी नौकरी होगी मेरे अनुकूल मेरे गरस्ती होगी तो हम अपने आपो क्या मानने लग जाते हैं कि मैं तो सुखी हो गया तो टोडल मल्ली के सामने जो प्रेशन उपस्तित हो रहा है वे ऐसे व्यक्ति का उपस्तित हो रहा है और ऐसे व्यक्ति मतलब हम जैसे व्यक्ति कि जिनोंने इस संसार में बाई अनुकूलताओं में अपने आपको सुखी मान रखा है तो वे जीव ऐसा ही मानेगा कि वास्ताओं में अच्छा पुन्य करम का उदैबी तो सुख्का कारण है न तो जो हमारे को दिखरा है जब हम उसी को सुख्का कारण मान लेंगे तो हमारे को फिर आत्मा का हित्मोक्ष है यह बात कैसे समझ में आएगी इसलिए टोड़ल में जी समझाना चाह रहे है कि भैया यदि बाई ये पदार्थों में सैयोगों की अनुकूलता में सुख मिल जाता पुन्य करम यदि तेरे को सुखी कर देते तब तो हम लिख देते कि हाँ भाईया पुन्य करते रहना क्यों क्यों कि पुन्य के उद्धे से भोग सामाजरी बहुत मिलेगी और भोग सामाजरी तेरे को सुखी कर देगी तो बुले फिर प्रशन क्या उपस्तित होता है बुले दिखता तो है न आपके मना करने से हम को न न मानेंगे हमारे को दिखता तो ही कि जिसके पास अच्छा ठाट बाट है जो गाड़ी बंगले में घूम रहा है वह कितना सुखी दिखता है हस्ता रहता आराम से उसके आसपास अजारों लोग घूम रहा है उससे सब व्यक्ति उससे मिलना चाहते है तो सुखी तो है व्यक्ति तो आप ऐसा कैसे कह रहे हूं कि वह व्यक्ति सुखी नहीं है तो कहते हैं यहां पर समझा रहे हैं कि बोले यह देखो इसी टोड़ोगल जी की वाशा में समझते हैं परंतु किसी के कभी बहुत दुख होता है किसी के कभी थोड़ा दुख होता है सो पूर में बहुत दुख था वह अन्य जीओं के बहुत दुख पाया जाता है उस अपेक्षा से थोड़ा दुख वाले को सुखी कहते है कि इस जीओ को क्या नजर आता है कि संसार में जिनके बहुत दुख दिखता है तो हमारे को क्या नजर आया कि जिनके पास अनुकुल सावगरी नहीं होती है जिनके अनुकुल सही योग नहीं होते हैं वह जीव दुखी होते हैं हम जब एक रिजल्ट निकाले एक जगे लिखे मलक सर्वे कराए कि देखा सुखी कौन और दुखी कौन तो उस सर्वे के अंदर क्या पाया जाएगा कि जिसके नोकरी नहीं लग रही है है ना जिसके रहने के लिए मकान नहीं है जिसके अनुकोल गर की परिस्तिती नहीं है, जिसको खाने की लवस्ता नहीं मिल रही है तो सर्वे में वह सब लोग क्या बोलेंगे हिं हम तो बहुत ही दुखी है अब एक सर्वे में यह भी आता है यह कुछ लोग यह कहते हैं इन्हें हमारे को, हमारे अनुकुल जित्ती नौकरी मिलनी चाहिए वैं मिल गई जित्ता व्यापार में कमाना है वैं मिल गया अनुकूल हमारी गर गरस्ती है तो हम उतने दुखी तो नहीं है तो हम उनसे पूछते आप उतने दुखी तो नहीं हो तो क्या सुखी हो क्या गल्टी से वह सर्वे में लिख दे हैं ह अब अपन उनको ये टोडलवल जी कहना चाहते हैं यदि अब तुम सुखी हो गए हो तो अब तुम अपने उस संसार की व्रद्धी का प्रयास आगे बढ़ाने की किरिया का प्रयास बंद कर दो सुखी हो गए ने तुम अपको कि जैसे तुमारे को जैसे जिस व्रद्धी को बीस अजार रुपए की नौकरी नहीं लगती थी दो हजार रुपए की नौकरी कर रहा था तो मैं व्रद्धी क्या मान रहा था यदि मेरी बीस अजार की तंका हो जाएगी तो मैं सुखी हो रिजल्ट लिखा कि 20,000 की नौकरी मिलते ही मैं सुखी हो जाओंगा और उसको पुन्य के उदे से 20,000 की सेलेरी भी मिल गई तो अब हम उसको कहें कि भाईया तू अब सुखी तो हो गया ना अब तू इससे बड़ा विकल्प मत कर तो बोले फिर भी वह विकल्प क्यों कर रहा है कि बोले वह 20,000 रुपय अर्था वह पुन्य का उदे उसको सुख नि दिलाएगा बोले उसको दुखी क्या कर रहा था कि बोले जब उसने अपने आपको दूसरों की अपेक्षा देखी जो टोडल मल जी ने लिखा न कि इस संसार में पूर में बहुत दुखता या बहुत सारे जीव दुखी में जर आते हैं तो उन बहुत सारे जीवों को जिनको अनुकुल सावजरी नहीं मिल रही है उनकी अपेक्षा से यह अपने आपको क्या देखता है उनको तो कुछी नहीं मिल रहा मेरी कम से कम नोकरी तो लगी है उनके पास तो किराय का मकान है मेरा घर का तो मकान है उसके पास उसके कुछ मित्रादिक तो नहीं है मेरे कम से कम चार मित्र रो जाते तो मिलते तो है तो मैं तो सुखी तो हूना तो बोले तूने बहुत दुखी की अपेक्षा वहां तूने अपेक्षा लगाई इसलिए तू अपना वो सुखी मान रहा है लेकिन बोले वह भी वास्ता में यथार तो सुख नहीं है क्यों कि ले संसार के अंदर अगर सुख होता संसार वास्ता में यदि ये पुन्य का उद्य भी सुख करा देता तब तो हमारे को कहना पड़ता कि कुछ काल के लिए तो सुख मिलेगा ना लेकिन ये जीव कैसा है अनंत काल इस संसार में परिब्रमन कर रहा है अब मनुश्य गती की भी परियाई किती की जैसे वर्तमान की अवस्ता मानें तो वर्तमान की सो साल की आई हूँ बहले यदि तेरे सो साल में बहुत अच्छा पूर का पुन्य का उदे लेकर के आए और सो साल का पुन्य भी भोगता रहे तो भी बोले फिर उसके पश्चात कहा जाएगा फिर उसके पश्चात तुस स्वरगादिक में भी चला गया फिर उसके बाद भी कहा जाएगा यदि तुने अपने सम्यक तुन नहीं प्रगट किया तो सादिक दो हजार वर्ष तरस परिया किती मिली है सादिक अधिक्तम अधिक से अधिक 2000 सागर की उस 2000 सागर के पश्चात तो यदि सम्यक्रेंड नहीं किया तो फिर नियम से यह जी वापस से निगोद में जाने वाला तो बोले जब हम काल की अपेक्षा से चिंतोन करें अनंत काल की अपेक्षा से यह जो वर्तमान का पुन्य का सह्योग भी मिल गया तो बोले यह गिंती का कहा है यह थोड़े समय के लिए है कि जैसे बहुत समय का अंधेरा हो थोड़े समय के लिए जुगनु टिम्टि मागे तो क्या उन जुगनु के टिम्टि माना मात्र से हमारे घर में उजाला हो जाएगा वोले किंचित दिख गया तो ऐसे तेरा अनंत काल का दुख है और वहाँ पर तेरे किंचित समय वेपने का उदे चला और तू अपने आपको उसी में दिसुक मानने लग जाएगा तो अनंत काल के लिए तो फिर तेरे को वापस से दुख हवस्ता निगोधा दिक के अंदर जाना पड़े इसलिए यहाँ पर टोड़े मल्ली बता रहे है कि बहुत काल से जीव को दुख पाया जा रहा था जब दुख की कुछ मंदता होती है तो यह अपने अबो क्या मानता है ही मैं सुखी हो गया जैसे किसी को एक सो चार डिगरी का बुखार हो और एक सो चार डिगरी के बुखार से जब बुखार सो डिगरी का रह जाता है और जब मिलने वाले आते हैं तो मिल्ने आले पूस्टे बहिए अब तेरी तवियत कैसी है तो क्या कहता है आम मैं ठीक हूं किसा पेक्षा से कहता हो जो मेरा 104 डिगरी का बुखार हो रहाता सिर्द दर्द हो रहाता हाथ पाउं नहीं हिल रहे थे अब मैं कम से कम थोड़ा बहुत हाथ पाउं हिला पा रहा है। इसलिए वह अपने आटव क्या बोलता है हम मैं ठीक हूं तो क्या वास्तप में ठीक है क्या वह ठीक तो वास्तप में उस समय भी नहीं है क्यों करकि अभी भी तो सो डिगरी का बुखार है ना लेकिन फिर भी उसने क्यों माना है नी 104 की अपेक्षा से 100 डिगरी रह गय इसलिए मैं अपने आपको ठीक मान रहा हूं ऐसे ये जीव पुन्य के उद्धे से क्या मानता है ये बोले मैं संसार में बहुत जीव ऐसे देखता हूं जिनके बाय सामगरी नहीं है भोग सामगरी नहीं अनुकुलता है नहीं है तो वो जीव तो मेरे को दुखी नजर आ रहे और मैं कैसा नजर आ रहा हूं मेरे को कम से कम वो दुख तो नहीं है इसलिए मैं अपने आपको सुखी कहने लग जाता हूं लेकिन या तोडल मल जी कह रहे हैं भाया तू उसको सुख मत माल ले ना क्योंकि यहां पर प्रक्रण क्या चल रहा है कि वास्ता में जीव का हित ज हम जाने मेटे हुए कि संसार में सुख का है दुख का है बहुत संसार की किस वस्तु में सुख है और संसार की किस वस्तु में दुख है वो संसार में भेद नहीं कर रहे हैं वह किस में भेद कर रहे हैं कि वास्ता में इस जीव का हित कहा है वह यथार्थ सुख का है तो कदाचित पुन्य के भोग सामगरी में भी दिखता है वे राजपाट आदिक में भी दिखता है वे घर गरस्ती में अनुकूल घर गरस्ती में भी दिखता है तो बोले वे भी वास्ता में यथार्त सुख नहीं है तो बोले वे सुख नहीं है तो भी हमारे को सुख जैसा वैसी आकुलता तो दिख नहीं रही ना बोले उस आकुलता का डिगरी थोड़ी सी कम हो गई है तो बोले वह भी आकुलता लेकिन उस आकुलता की डिगरी कम होई है जैसे मालनी जे हम लोग गर्मी के दिनों में यह रा पुन्य का हमारे पास कहनो हमने उस पुन्य के बाश्या को समझाना चाहछा हुं पुन्य के मुल 몰ज से हमें अपने टिकट कांके कराएं हैं हम ऐसी जगर चलते हैं और दू मैंने अएसी जगर रहेंगे जहां का temperature 28 degree का होता हूँ ऐसे देश में चले जाते हैं कि ऐसे स्विजर लेंड आदिक में चले जाओ ऐसे देश में चले जाओ जहां पर प्राकर्तिक वातर बहुत अच्छा है तो पुन्य के उद्य से हम वहां पे चले रहें तो ठोडल मल जी को अब वह जीव क्या कह रहा है कि देखो मेरा पुन्य का उद्य है ना तो मैं तो सुखी हूँ कि जिसके पास रुप्या पैसा नहीं था तो वह जीव तो अभी भी जैपूर की भरी गर्मी के अंदर कमरे के अंदर ही दुपका हुआ बैठा हुआ है तो एक गर से बार नहीं निकलता क्यों कि उस के पास पैसे ही नहीं था पुन्य का उद्य ही नहीं था और हमारा तो देखो साब पुन्य का उद्य है कि हमारी फैक्टरी भी चल रही है ब्यापार भी चल रहा है और हम दो मैंने के लिए स्विजर लैंड घूमने आ गए है तो हम तो सुखी है ना हमारे को काईगा दुख ये दुखता आप उनको बोलो जिनके पास बाई ये बैवाव नहीं है उनको बोलो आप दुखी अब हम विचार करें कि उस पुन्य के उदे से हम दो मैने के लिए अनुकूल वातावरण में भी चले जाएं प्रकरती के अनुकूल हमारे शरीर के अनुकूल वातावरण जहां मिले तो बोले क्या हूं वहाँ पे सुकी हो जाते हैं क्या जो समझाना चाहरे न आकुलता का परिमाप थोड़ा बस कम होता है तो बोले अब वहाँ पर हम पहुंच गए अब वहाँ पर हम पहुंच गए अब वहाँ पर पहुंचने के बाद अब हमारे को वहाँ की आखुलता दिखती है इतनी आखुलता नहीं हो रही क्योंकि यहाँ जैपर में तो क्या था गर्मी की आखुलता हो रही थी अब वहाँ पर कौन सी आखुलता चालू हुई है यह बोजन सामगरी हमारे अनु कुल है की नहीं है हम वेजिटेरियन है हमारे को जैन बोजन चाहिए वो मिल रहा है की नहीं मिल रहा है अरे हमारे को यहां जिनमंदिर भी नहीं मिल रहा है और भी कई चीजों की यह वाँ घूमने फिरने के जो साधा नम सोच रहे थे वो नहीं मिल पा रहे तो बोले जो आकुलता थी वो इतनी जादा तो नहीं है लेकिन अभी भी वह आकुलता थोड़ी रूप में बनी रह रही है तो बोले फिर जीव सुखी काई का हुआ यदि वह पुन्ने का उद्ध इसको सुखी कर देता तो वहाँ पर भी बिलकुल रहना चाहिए ना वहाँ पर कुछ भी इसको चिंतन में एक शेंड भी ऐसी आकुलता नहीं आनी चाहिए थी लेकिन बोले वहाँ पर उसका थोड़ा डिगरी कम हुआ और उस कम डिगरी को क्या मान के बैढ़ गया है कि मेर भी अवस्ता के अंदर कोई सुख है भी नहीं मृझे वैं पुञ्ये का उदे तेरे वे सुख दिखा रहे है वह म्रेग मरिची का जैसा है कि तेरे को सुखा भाँस दिखाता है वो कि अनुकूल सामगरी मिलने से मैं शुकी हो लाँगा लेकिन वह अनुकूल सामगरी भी तेरे को सुखी नहीं करती क्यों? क्यों कि यदि वै करती तो जितने भी राजा आदिक हुए है चक्रवर्ती आदिक हुए है वै इस संसार को आज तक नहीं त्याग दे आता है न वो वहाँ पे जो इंदोर के कांच के मंदिर में एक बहुत अच्छा दूआ लिखा हुआ है कि चक्रवर्ती की संपदा इंद्र सरी के भोग काक बीट संगिनत है सम्मेद दस्टी लोग क्यों जो पुन्य की वुदे की सामगरी है कि चक्रवर्ती की संपदा भी मिल जाए इंद्र के जैसे भोग मिल जाए तब भी बोले घ्यानी को कैसी नजर आ रही है बोले कवे की बीटकी जैसी नजर आती है और अज्यानी को क्या नजर आ रहा है तो बोले हमारे को बस एक बार मिल जाए यहां पर it विज्दिन प्रकरंट के उठा रहे है पुन्य के उदे का सुक्का भी क्योंकि अनंत काल हो चुका है यह जीव पुन्य की भोग सामगरी में सुक्काई भ्रम करता रह रहा है उसका भ्रम तूटी नहीं रहा उसका भ्रम के नज़र आता है यह भगवान बस मुझे तो मेरे अनुकुल रवस्ता दिलवा दो मैं इतना शुप परिणाम करू मैं इतना अच्छा कार्य करू कि मेरा इतना पुन्य बन जाए कि मेरे को संसार में अनुकुलता अनुकुलता मिल जाए यहां पे शुबादी क्रिया का निशेद नहीं यहां पे टोड़लवल जी जो समझाना चारे है कि जी उस पुन्य के उदे से अपने आपको जो सुखी मान के बैड़ गया तो बोले वह अपने आत्मा का अहित कर रहा हित नहीं कर रहा क्यों कि उसने सुख को ही मान के बैड़ गया अब जिसने पुन्य के उदे को सुख मान के बैड़ गया तो अब उस जीव की परिणती उसकी प्रवर्ती भी कहां चलेगी केवल पुन्य को बढ़ाओ बस पुन्य की सामगरी को बढ़ाओ पुन्य की किरिया को कराओ तो वे पुन्य की किरिया कोई धरम बानके बैठ जाएगा वे दयादान पुजा पाठा दिक कोई धरम बानके बैठ जाएगा वह यहां टोड़े मल जी कहना चारे है कि बोले उस सब चीज से अच्छे कारे से हमारा पुन्य बढ़ता तो है लेकिन फिर भी वे पुन्य संसार में हमारे को परमार्थ सुख नहीं दिखला सकता बस वो क्या दिलाता है कि वे हमारे को संसार की सयोग अच्छे दिला देगा भोगसा मगरी दिला देगा अनुकूल का दिला देगा जैसा हम चाहते हैं लेकिन वे अनुकूल वात्थावरण भी हमारे को यतार सुकी नहीं कर सकते, क्यों बहें वात्ताव वात्तावरण कितने समय का है, ज़ि कोई कह भी सकता है, कि नहीं हमारे को तो दिख रहा हैं न, हम देखो इतने शमय तक हम सुकी दिखतो रहना, तो बोले फिर जड़ा लावा है बहुत अलप समय का तो इतने अलप समय के पुन्य से क्या तू अनंसुकी हो जाएगा यदि यह पुन्य के भोगों में उलच जाएगा तो जैसे यह भोग तेरा पुन्य खतम हुआ फिर तेरा जब आपका उदह आएगा या परियाय बदल जाएगी फिर वो दुख को कैसे भोगेगा लो कावत भी है ना कि जब तक तेरे पुन्य का बीता नहीं कगार तब तक तुझको माफ है अवगून करे अजार तो अनलब ये पुन्य के उद्धे में भी क्या क्या करने लग जाता है यह पुन्य के उद्धे म कि बोले ये तेरे को अनुकूल सामगरी मिल गई ये सब कुछ मिल गया है उस सामगरी को तू अपना आत्मा के सही पुर्शार्ट में लगा ले उसको सुक्का कारण मत मान कि वास्ताव में ये जीव का उप्योग आत्म हित में भी कब लगेगा कि जब इसके शरीरादिक या भ पुन्य का वस इतना उपकार मानो कि इसने हमारे को शरीर अनुकूल दे रखा है इस पुन्य में हमारे को भाई और सामगरी दे रखी है ये उसका एक उपकार मानो जो पुद्गल रवे के उपकार बताएं ने पांच वध्याई के अंदर क्या के बताएं सुक दुख जीव मड़ों पर ग्राश्च है तो सुक अर्था वह पुन्य का हुद है कि वह पुन्य की सामगरी वह पुद्गल द्रवे का उपकार मानो तो बोले लेकिन उस उपकार को तुम इतना मत मान ले न कि वह तुम्हारे को पर्मारेंट साधी अनंत काल तक के लिए सुकी कर देगा वह अच्छा शरीर दे दिया बाई अनुकूलता है दे दी और निराकुल हमारा शरीर है तो ये पुन्य का उपकार मिल तो गया लेकिन अब क्या करना अब अपना यथार्थ हित का है अपने उप्योग को अब आत्म ध्यान में लगा ले क्यों क्यों कि जिसका जब पाप का उद मान की अपेक्षा से पंचम काल की अपेक्षा से हम विचार करें यदि जिसका पाप का उदय हूँ शरीर प्रतिकूल हूँ बाई ववस्ता हमारे अनुकूल नहीं हूँ तो उस जीव को धरम सुनने की कभी विचार आएगा कैसे क्यों कि पंचम काल है ना तो पंचम काल के अंदर तो सब प्रतम ये जीव अपनी बाई ववस्ता में लगता है तो पहले तो ये मानो कि हम इस जीव में अधि पाप का उदय नहीं है और हमारे पुन्ये के उदय से हमारे अनुकूलता हमारे को मिल गई तो अब जो टोडल वल जी समझाना चारे है इस अनुकूलता को तुम सुक्मत मान लो बस इसको ये मानो कि ये अभी हमारा एक सहचारी है कि चलो हमारे को कमाने के लिए इतना परेशान होना नहीं पड़ता शरीर में ऐसा रोग नहीं है कि हम स्वाध्य आदिक भी नहीं कर सकते ध्यान आदिक भी नहीं कर सकते वहले शरीर हमारा स्वास्त है बाई ये वातर अच्छा है तो अब इस समय क्या करना कि वास्ता में जो आत्मा का हित है वे केवल मेरे निज चेतन्य सुभाव की अनुभूती है उसकी प्रगर्टा करना ही है और नहीं तो बोले यह जो पुन्य के उदे से जो मेरे को सुख दिख रहा है जो भोग सामगरे में सुख दिख रहा है तो बोले यथार्त तातो थोड़े समय बाद दुख को लाने वाली है तो ऐसा यहां पे पूर में बहुत दुख था यह अन्ने जीओं के हम बहुत दुख देखते हैं उस अपेक्षा से थोड़े दुख वाले को सुखी कहते हैं तता उसी अभी प्र जाय से थोड़े दुख वाले अपने को सुखी मानता है परमार्थ से सुख है नहीं उसी अपेक्षा से कि जिसको बहुत दुखी दुखी नजर आ रहे हैं उसी अपेक्षा से वह अपने आपको क्या बोलता मैं सुखी जैसे घर में किसी माता के चार बेटे हो और वह चारो बेटें जब बड़े हो जाते हैं अपने अपने व्यापार दंदे में लग जाएं तो किसी एक बेटे का बहुत पुन्य का उद्य हो वह बहुत बहुत सामगरी उपस्तित कर ले और बाकी के अन्य बेटों का इतना पुन्य का उद्य नहीं होता है तो वह कैसे अपना वो करके अपने दुख को देखता है कि मेरा दुख उनका जितना नहीं है दुख तो उसको मिल रहा है लेकिन मेरा दुख उनका जितना नहीं है तो मैं सुखी हूँ लेकिन मैं वास्ता में परमार्त से सुखी नहीं है कैसे नहीं है अभी समय हो गया इसकी चर्चा अपन और कल क बारेंगे